Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं tennis skill test के अंतर्गत Dyer tennis test, Broer Miller tennis test, Hewitts tennis test, Avery Richardson serve test के बारे में वे सभी टॉपिक्स जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं का डिटेल में वर्णन करूंगी। एंड दोस्तों, यदि आप physical education के किसी भी competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है। उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन सीरीज दिए जाते हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के टॉपिक tennis skill test के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, टेनिस टेस्ट के अंतर्गत ये चार टेस्ट आते हैं। डायर टेनिस बैकबोर्ड टेस्ट जो बार बार पूछा जाता है, दूसरा Broer Miller tennis test, तीसरा Hewitts tennis test, चौथा एवरी रिचर्डसन सर्व टेस्ट। इसको याद करने के लिए आप शॉर्ट में कह सकते हैं, उसका पहला पहला अक्षर ले लीजिए, डी बी एच ए पैंतीस पचास छाछठ उन्यासी, डी बी एच ए पैंतीस पचास छाछठ उन्यासी। डी से डायर टेनिस बैकबोर्ड टेस्ट, इसको 1935 में जोन्ना थायर डायर ने जनरल टेनिस प्लेइंग एबिलिटी मापने के लिए बनाया और, टेनिस के खिलाड़ियों के खेलने की क्षमता और टप्पा मारने की योग्यता को मापना इसका उद्देश्य था।
और यह।
और जोन्ना थायर डायर ने सबसे पहले इसका परीक्षण 19 कॉलेज की सात सौ छियानवे टेनिस खिलाड़ियों पर इसका प्रयोग किया। इसके बारे में अभी डिटेल में बताऊंगी। दूसरा है बी से Broer Miller tennis test, इसको 1950 में मैरियन आर ब्रोवर तथा डोना मैकमिलर द्वारा जनरल टेनिस प्लेइंग एबिलिटी के अंतर्गत फोरहेड तथा बैक हेड ड्राइव को मापने के लिए बनाया गया। इसकी विश्वसनीयता यानी रिलायबिलिटी जो है पॉइंट एट जीरो है, पॉइंट एट जीरो है।
फिर है आपका D B H A, H से Hewitts tennis test. Hewitts tennis test को उन्नीस सौ छियासठ में जॉक ई हिविट्स द्वारा बनाया गया। ठीक है, D B H A, A से Avery Richardson सर्व टेस्ट उन्नीस सौ उन्यासी में Kathy A Avery, Peggy A Richardson and Elaine W Jackson द्वारा इसको बनाया गया। तो दोस्तों यहाँ पे आपको ज्यादा याद करने की जरूरत नहीं है, बस आप यह याद कर लीजिए कि टेनिस टेस्ट के अंतर्गत कौन-कौन सा टेस्ट आता है। तो इसके अंतर्गत Dyer tennis test, Broer Miller tennis test, Hewitts tennis test, Avery Richardson tennis serve test आता है। क्योंकि दोस्तों Dyer tennis test तो बार बार पूछता है, उसके अलावा ब्रोअर मिलर भी पूछता है। ठीक है, अगर उसके अलावा आपको Hewitts tennis test, Avery Richardson serve test पूछ देगा तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे, इसलिए इसको भी आप याद कर लीजिए, क्योंकि बार बार एक ही चीज नहीं पूछता है दोस्तों, बदल के पूछेगा तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो दोस्तों इन चारों टेस्ट में से Dyer tennis test के बारे में बहुत बार पूछा जाता है, इसलिए मैं Dyer tennis test का थोड़ा डिटेल में वर्णन करूंगी। तो दोस्तों चलिए जानते हैं Dyer tennis test backboard test की पूरा प्रोसीजर। तो दोस्तों डायर टेनिस बैकबोर्ड टेस्ट को 1935 में जोन्ना थायर डायर ने जनरल टेनिस प्लेइंग एबिलिटी मापने के लिए बनाया। इसका पर्पज क्या है? यह टेनिस के खिलाड़ियों के खेलने की क्षमता और टप्पा मारने की योग्यता को मापता है। ठीक है, और दोस्तों जोन्ना थायर डायर ने सबसे पहले यह परीक्षण 19 कॉलेज की सात सौ छियानवे टेनिस खिलाड़ियों पर इसका प्रयोग किया। दोस्तों इस टेस्ट को कराने के लिए क्या-क्या इक्विपमेंट लगता है? इसमें stop watch, backboard, tennis ball, tennis racket, measuring tape का प्रयोग होता है। अब बात करते हैं टेस्ट एरिया measurement की। तो टेस्ट एरिया कैसे होता है दोस्तों? यह दीवार से तीन फीट की ऊंचाई पर, दीवार पर होता है या बैकबोर्ड पर होता है। ठीक है, दी-, दीवार पर या बैकबोर्ड पर जमीन से तीन फीट की ऊंचाई पर, ठीक है, तीन फीट की ऊंचाई पर एक नेट लाइन खींचेंगे जो दीवार पर या बैकबोर्ड पर होगी। ठीक है, यदि दीवार पर बनाते हैं तो दीवार पर नेट लाइन होगी और बैकबोर्ड पर बनाते हैं तो नेट लाइन बैकबोर्ड पर होगी। नेट लाइन के जस्ट ऊपर, यानी तीन फीट के ऊपर नेट लाइन है, नेट लाइन के जस्ट ऊपर छह फीट ग्यारह इंच की ऊंचाई और पंद्रह फीट की लंबाई या चौड़ाई का एक आयत बन जाएगा, यानी कि जिस आयत का लगभग एरिया दस गुणे पंद्रह फीट का होगा। और दीवार से पांच फीट की दूरी पर एक स्टार्टिंग लाइन खींचेंगे। ये तो हुआ टेस्ट एरिया का measurement. अब इसका प्रक्रिया क्या है, टेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों, खिलाड़ी को स्टार्टिंग लाइन के पीछे टेनिस रैकेट और टेनिस बॉल के साथ खड़ा कर दिया जाता है और गो का संकेत मिलते ही खिलाड़ी बॉल को जमीन पर टिप करने के बाद दीवार पर टेनिस रैकेट से मारना शुरू करता है। बॉल दीवार से टकरा कर वापस आती है, दो या तीन टप्पे खाती है, तब भी खिलाड़ी उसे मार सकता है, बिना टिप किए भी उसे मार सकता है। प्रतिभागी को 30 सेकेंड का समय दिया जाता है और तीन ट्रायल दिए जाते हैं। ठीक है, तीस तीस सेकेंड का तीन ट्रायल दिए जाते हैं। होता है दोस्तों, इसका स्कोरिंग होता है 30 सेकेंड में किए गए कुल वैलिड हिट को काउंट किया जाता है और तीनों ट्रायल में जो वैलिड हिट होगी उसे जोड़ दिया जाता है और वही उसका स्कोर होगा। वैलिड हिट क्या होगा दोस्तों? खिलाड़ी द्वारा किया गया हिट दीवार पर नेट लाइन के ऊपर लगना चाहिए, वही वैलिड हिट होगा। यानी प्रतिभागी हिट करते समय प्रारंभिक रेखा के अंदर अर्थात दीवार से पांच फीट की दूरी पर जो प्रारंभिक रेखा बनाई गई है उसके अंदर नहीं आना चाहिए, गेंद दीवार से टकरा कर ही वापस आना चाहिए, वही आपका वैलिड हिट होता है। तो दोस्तों ये था आपका टेनिस टेस्ट के अंतर्गत Dyer tennis test, Broer Miller tennis test, Hewitts tennis test, Avery Richardson tennis test. तो दोस्तों आई होप कि ये आपको समझ में आया होगा। छोटा सा वीडियो है बट यहाँ पे वेरी इफेक्टिव वीडियो है ये, और इससे क्वेश्चन हर बार पूछे जाते हैं। आप नाम याद जरूर कर लीजिएगा, उसके अंदर का सन और कुछ याद कर पाए या न कर पाए। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर किया कीजिए। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।